Hello friends, RRB PO की interview क्लासेस चल रही हैं। एक बहुत ज़्यादा क्वेरी देखने को मिल रही है मेल पर भी और जो टेलीग्राम पर आप पर्सनल मैसेज करते हैं वहाँ पर भी कि सर अगर मेरे पेपर में तो इतने हुए थे, क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए थे एंड मेरे जो मार्क्स हैं वो कट ऑफ के आसपास ही रहेंगे, मे बी दो चार नंबर ही ऊपर हों, तो मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, मैं फालतू में इंटरव्यू क्लास भी ज्वाइन कर लूँ और इतनी मेहनत भी करूँ, मेरे पैसे भी छः सौ रुपये चले जाएँ, या अदर इंटरव्यू क्लासेस ज्वाइन कर रहे हैं दो हज़ार ढाई हज़ार रुपये चले जाएँ, जिस भी आप जैसे भी क्लास ज्वाइन कर रहे हैं, और सर मेरा तो Final Selection भी नहीं होगा। इस वीडियो में हम आपके इस डाउट को पूरी तरह से क्लियर कर देंगे कि इंटरव्यू में एक तो मैक्स कितने नंबर मिलते हैं। बहुत लोग कहते हैं कि अरे सत्तर अस्सी नंबर ज़्यादा मिलते ही नहीं हैं। इवन आप हमारे ही क्लासेस के अगर रिव्यू जाकर पढ़ेंगे तो, तो लोगों को 90 प्लस मार्क्स मिले हैं, बहुत से लोगों को 80 प्लस मार्क्स तो इंटरव्यू क्लासेस ज्वाइन करें जिन्होंने उसमें से मैक्सिमम लोगों को मिले हैं। तो ये मत बोलिए कि साठ सत्तर नंबर मिलते हैं। अनदर डाउट is interview में फेल तो होते नहीं है, ये भी गलत है। इवन हमारे इंटरव्यू क्लास जो एक दो कैंडिडेट फेल हुए हैं उनसे बिल्कुल भी वैसा नहीं पूछा गया, ऐसा एक एक्सेप्शन हो सकता है। कई बार ऐसा होता है ना कि आप एग्जाम में जो भी पढ़ के जाएं कुछ भी नहीं आया, तो हो सकता है इंटरव्यू में फेल भी होते हैं, बहुत रेयर चांसेस हैं, बहुत कम लोग फेल होते हैं, rarest of the rare case में हैं तो चार लोग फेल हो जाएं, लेकिन होते हैं फेल फॉर श्योर होते हैं। आप ब्लंडर्स करेंगे तो आप फेल होंगे ही होंगे। इसमें हम दोनों चीज़ें देखेंगे, मैक्स कितने नंबर मिल सकते हैं, कट ऑफ से कितने नंबर ज़्यादा हों तो आपको Final Selection मिलेगा। एक यहाँ पर मैं कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा कि जिसमें एक एग्जांपल लूंगा मैं दो, यहाँ पर मैं जब भी वीडियो में बोलूंगा कि पिछले साल इतनी कट ऑफ गई थी, इसमें मैं रेफरेंस दे रहा हूं 2020 के एक एग्जाम का, जिसमें मेंस में कट ऑफ कितनी गई थी, एक कैंडिडेट के मार्क्स इतने आए थे जो कट ऑफ से काफ़ी ऊपर थे, उसका सिलेक्शन नहीं हुआ, और एक कैंडिडेट जिसके कट ऑफ के एकदम आसपास सिलेक्शन थे, मार्क्स मिले थे, उसका Final Selection हो गया। ये कैलकुलेशन देखिए, आप खुद को मोटिवेटेड फील करेंगे कि हाँ कितने भी नंबर हो हम नौकरी पा सकते हैं। सत्तर हज़ार रुपये, पैंसठ हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी इन हैंड, बहुत ही डिसेंट अमाउंट है। तो पूरा अपने मेहनत करिए और इसके लिए आप इंटरव्यू क्लासेस को ज्वाइन करिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, इवन फर्स्ट कमेंट सेक्शन में भी लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर के ज्वाइन करिए क्लासेस और ज्वाइन करने के बाद इंटरव्यू की प्रिपरेशन करिए। एक बार जब आप क्लास ज्वाइन कर लेते हैं, कुछ ऐसे पोर्टल ओपन होता है, यहाँ पर आप सारी क्लासेस जो है वो वीडियोस देख पाएंगे, न्यूज़पेपर और इंटरव्यू रिलेटेड बहुत सी पीडीएफ्स हैं जो यहाँ पर अवेलेबल हैं, इनको भी आपको पढ़ना होगा। फटाफट इन क्लासेस को ज्वाइन करिए और तैयारी स्टार्ट करिए। चलिए अब हम देखते हैं कि आ, कैसे इंटरव्यू मार्क्स की कैलकुलेशन होती है और कट ऑफ से कितने नंबर ज़्यादा हो तो आपको सिलेक्शन मिलेगा।
दोस्तों देखिए, इंटरव्यू की अगर मार्क्स की बात करें तो 95 या 96 मार्क्स तक तो मैंने देखा है खुद कि मार्क्स मिले हैं, और मेरे मार्क्स जो थे वो भी 90 प्लस थे इंटरव्यू में। एंड यहाँ पर 95 96 मार्क्स मिलते हैं तो बिल्कुल भी ऐसा सोचने वाली बात नहीं है कि भैया कोई कहता है अरे 50-60 से ज़्यादा मिलते नहीं हैं, क्यों नहीं मिलते यार? अब आप एफर्ट करो, पूरा पढ़ो दो अच्छे से, आप सही आंसर देके आइए, वहाँ पर गलत आंसर मत दीजिए, क्वेश्चन नहीं आता है तो नो बोलिए, आपको ज़रूर अच्छे मार्क्स मिलेंगे।
एंड interview में कुछ लोग कहते हैं फेल नहीं होते हैं, बिल्कुल फेल होते हैं, interview में भी फेल होते हैं, ज़रूर से ज़रूर फेल होते हैं। लास्ट ईयर भी कई लोग हुए हैं। कितने लोगों ने तो लास्ट ईयर दो चार लोगों ने ये भी कमेंट किया, सर mains में मार्क्स तो बड़े अच्छे थे लेकिन interview में फेल कर दिया। ब्लेंडर्स करेंगे तो interview में फेल भी होंगे, और अगर अच्छे से तैयारी करके नहीं जाएंगे तो मार्क्स कम भी आएंगे, अच्छे से पढ़ के जाएंगे तो आपके मार्क्स ज़्यादा भी आएंगे। ठीक है, अब आप यहाँ पर देखिए, लास्ट ईयर यूपी की जो जनरल की कट ऑफ थी Final Selection की, सॉरी सॉरी mains की 70.56 थी mains की कट ऑफ। ठीक है, एंड जो फाइनल कट ऑफ गई थी, Final Selection की जो कट ऑफ गई थी, जो आउट ऑफ 100 बनती है, वो आपकी 49.88 गई थी। ये आपके आउट ऑफ 200 होते हैं। ठीक है, अब एक आप एग्जाम्पल देखिएगा बस यहाँ पर, अब कट ऑफ कितनी गई, 70-71 गई। ये भैया ए हैं, ए पर्सन है, इनके मेन से मार्क्स कितने आए, सिर्फ 78। इन्हें लगा यार 6-7 नंबर तो ज़्यादा हैं, ये निराश हो गए, मेरा सिलेक्शन तो होगा नहीं। एक है पर्सन बी, इनके मार्क्स में, इनके mains में मार्क्स आए 88। इन्हें लगा अरे यार मेरे तो mains में 18-17 नंबर ज़्यादा है, मेरा सिलेक्शन तो पक्का हो गया, कोई दिक्कत नहीं, मेरा तो हो जाएगा। ठीक है, अब 78 मार्क्स को जब आप आउट ऑफ 80 कन्वर्ट करेंगे, क्या होता है, आपका जो mains के मार्क्स होते हैं उनको 80 में कन्वर्ट किया जाता है और आपका 100 नंबर का जो interview होता है उसको 20 में कन्वर्ट किया जाता है, दोनों का एडिशन निकलता है। जब 78 नंबर को आप 80 में कन्वर्ट करोगे, मतलब 78 बाई 200 इनके आए हैं और इनके 88 बाई 200 आए हैं, तो उसको जब हम आउट ऑफ 80 निकालेंगे तो क्या इनके मार्क्स आए, 31.2 आए आउट ऑफ 80। और जब इनके निकाला हमने आउट ऑफ 80 तो कितने आए, 35.2 आउट ऑफ 80 आए। ठीक है, अब क्या हुआ, इन्हें लगा यार, इन्हें पहले ही पता था ए वाले को कि यार मेरा तो भैया mains इतना अच्छा हुआ नहीं है, कट ऑफ से 2-4-6 नंबर ज़्यादा आएंगे, ऐसा करता हूँ मैं interview में जी जान लगा के पढ़ लेता हूँ, interview की क्लास व्लास कोई ज्वाइन कर लेता हूँ और डेली न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ, अच्छे से तैयारी करता हूँ, क्या पता लग रहा तो हो जाएगा मेरा। इन्होंने ये सोचा। बी ने क्या सोचा, अरे यार मैं तो बहुत सारे mains में क्वेश्चन करके आया था, interview में कैसा भी हो जाए मेरा तो काम चल जाएगा, interview का वेटेज ही कितना होता है। इनको interview में मिल गए भैया को 95 नंबर आउट ऑफ 100 मिलते हैं, बहुत ईजिली मिलते हैं, अगर आप अच्छा interview दोगे तो मिलते हैं, बिल्कुल भी दिक्कत की बात नहीं, 90 नंबर तो बहुत लोग को मिल जाते हैं। और इनको भी कुछ खास कम नहीं मिले, ये भाई पढ़ने में इंटेलिजेंट आदमी, तो इनको भी interview में कितने मिल गए, 70 नंबर मिल गए, बस थोड़ी दिनों ढिलाई की थी तो कुछ क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पाए, एक दो ब्लंडर्स कर दिए और इनको 70 नंबर मिले। अब ये कन्वर्ट होगा आउट ऑफ 20 में, इनके तो नंबर बन गए कितने, 19 आउट ऑफ 20, और इनके नंबर कितने बने, इनके नंबर बने 14, कितने, आउट ऑफ 20। अब जब फाइनल नंबर की बारी आई तो आप जोड़ लीजिए 31.2 एंड 19, कितना हो जाता है आपको, ये आपका होता है 50.2। कट ऑफ कितनी गई थी? 49.88। भैया का Final Selection हो गया, भैया को मिल गई पचपन हज़ार रुपये की नौकरी। अब ये भाई साहब थे हमारे बी, इनका फाइनल कितना बना? 49.2। भैया का सिलेक्शन नहीं हुआ या फिर रिजर्व लिस्ट में आ गए। अब इनकी सांसें अटक गई, अरे यार इंटरव्यू में थोड़ी मेहनत कर लेते, कोई क्लास ज्वाइन कर लेते, थोड़ा और पढ़ लेते, बीस टॉपिक और तैयार कर लेते, इंटरव्यू में ये ना करते। फिर सिर्फ सोचने को रह जाता है कि अगर मैं ये कर लेता तो मेरा सिलेक्शन हो जाता, लेकिन वास्तविकता ये है आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि आपने मेहनत नहीं की। तो इस चक्करों में दोस्तों मत रहिए। कट ऑफ के नंबर का आपने एनालिसिस यहाँ पे देख लिया, सात नंबर आठ नंबर भी ऊपर हैं तो आपके फेयर चांसेस हैं आपके सेलेक्ट होने के, और बीस नंबर भी ऊपर हैं तो आपके भी चांसेस हैं सेलेक्ट होने के, लेकिन गलतियां करेंगे तो आपका भी सिलेक्शन नहीं होगा। और एवरेज मार्किंग साठ से सत्तर की भी होती है, तो उस केस में समझ लीजिए इनका सिलेक्शन नहीं हुआ। लेकिन आप इंटरव्यू में अच्छे से चीज़ों को एक्सप्लेन कर लेंगे, जैसे हम क्लासेस में एक्सप्लेन करते हैं। जब आप एक्सप्लेन करके बताते हैं ना तो पैनल को लगता है कि आप चीज़ों को समझ के आए हैं, ना कि आप बुक से रट के आए नहीं, लगता है कि आपने सच में मेहनत की है। तो चीज़ों को आप बिल्कुल जैसा मैं आपको वीडियोज़ में एक्सप्लेन करता हूँ ना इंटरव्यू क्लास की, कि ऐसे होगा ऐसे होगा, आप एग्जाम्पल देखिए, वैसे भी इंटरव्यू पैनल को बता सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बढ़िया नंबर आपके आएंगे, नो डाउट। तो अब जिन लोगों को भी डाउट था कि सर मेरे कम नंबर हैं, मैं ना करूं, मैं तैयारी करूं ना करूं, तो अपनी जी जान लगाइए, अच्छे से तैयारी करिए। और कट ऑफ थोड़ी भी इधर उधर गई ना तो आप मान के चलिए अगर सत्तर कट ऑफ जाती है, तिहत्तर चौहत्तर नंबर भी है ना, दो तीन नंबर भी कट ऑफ से ऊपर, तो भी Final Selection होता है, ये बात का ध्यान रखिए। सो उम्मीद करता हूँ अब आप पूरी तैयारी जी जान लगा के करेंगे। इंटरव्यू क्लासेस ज्वाइन करनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, ज्वाइन करिए। नहीं करनी है तो कहीं और से करिए, बट तैयारी करिए, अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए और इस साल सिलेक्शन लीजिए। Fifty five thousand plus starting salary है, अभी डीए बढ़ने वाला है चार परसेंट, मान के चलिए fifty six fifty seven thousand आपकी स्टार्टिंग सैलरी होगी। और अभी तो एक डीए और बढ़ सकता है जब तक आपकी ज्वाइनिंग होगी, क्या पता आपकी ज्वाइनिंग फिफ्टी एट और सिक्सटी थाउजेंड स्टार्टिंग की हो, फिफ्टी फाइव तो मिनिमम है। तो एफर्ट लगा दीजिए जितने भी लगा सकते हैं। Thank you and all the very best for your future.